G20 यानी ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, इसमें विश्व के 19 देश और यूरोपीय यूनियन शामिल है। इसके सदस्यों के नाम हैं A two Argentina Australia, B Brazil, C two Canada China, D not, E यूरोपीय union, F France, G Germany, H not, I three India, Indonesia, Italy, J Japan, K L not, M Mexico, N O P Q not, R Russia, S three Saudi Arabia, South Africa, South Korea, T Turkey, U two United Kingdom and United States of America, V W X Y Z not. तो इस प्रकार हम G20 के जो सदस्य देश हैं यानी कि जो सदस्य हैं उनके नाम अल्फ़ाबेटिकली याद रख सकते हैं। G20 के जो सदस्य हैं वे सामूहिक तौर पर विश्व की 60% जनसंख्या का, 75% वैश्विक व्यापार का और 85% जीडीपी यानी कि वैश्विक उत्पादन का प्रतिनिधित्व करते हैं। G20 की स्थापना 1999 में वैश्विक अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के उद्देश्य से आर्थिक तौर पर विकसित और विकासशील देशों के सम्मेलन के साथ होती है। पहले पहल इसके सम्मेलनों में सदस्य राष्ट्रों के केवल वित्त प्रमुख और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर ही भाग लेते थे, लेकिन 2007-8 की वैश्विक आर्थिक मंदी के बाद प्रत्येक वर्ष इसके शिखर सम्मेलन के आयोजन की योजना बनाई गई, जिसमें प्रत्येक सदस्य राष्ट्र के प्रमुख को भी आमंत्रित किया गया। G20 का अपना कोई स्थायी मुख्यालय नहीं है और एक-एक वर्ष के अंतराल के लिए इसके सभी सदस्यों के पास G20 की अध्यक्षता रहती है, जिनकी अध्यक्षता में ही शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। जिस प्रकार शिखर पर पहुंचने के लिए हमें ट्रैकिंग या चढ़ाई करनी होती है, उसी प्रकार शिखर सम्मेलन में किन विषयों को प्रमुखता दी जाए, दूसरे शब्दों में शिखर सम्मेलन के एजेंडा को सेट करने के लिए वर्ष भर कई बैठकें की जाती है। ये बैठकें दो प्रकार की होती है, एक शेरपा ट्रैक और दूसरी विथ ट्रैक की बैठकें। विथ ट्रैक की बैठकों में मुद्रा यानी करेंसी से संबंधित विषयों पर चर्चा की जाती है, जबकि शेरपा ट्रैक की बैठकों में अर्थव्यवस्था के व्यापक रूप जैसे व्यापार, शिक्षा, ऊर्जा, पर्यावरण, भ्रष्टाचार विरोध आदि मुद्दों को प्रमुखता दी जाती है। आम बोलचाल की भाषा में शेरपा वे लोग होते हैं जो पहाड़ पर चढ़ने वाले यात्री की सहायता करते हैं या उन्हें गाइड करते हैं। लेकिन G20 में जो शेरपा होते हैं वे इसके सदस्य राष्ट्रों के प्रमुख द्वारा अपने निजी प्रतिनिधि चुने जाते हैं, जो वर्ष भर चलने वाली बैठकों में, शेरपा ट्रैक की बैठकों में उनका प्रतिनिधित्व करते हैं। G20 एजेंडा की निरंतरता को सुनिश्चित करने के लिए ट्रोइका के नियम का पालन करती है। ट्रोइका से अभिप्राय तीन लोगों द्वारा मिलकर काम करना है। G20 में भी वर्तमान अध्यक्ष, पिछले वर्ष का अध्यक्ष और अगले वर्ष का अध्यक्ष मिलकर बैठकों की रूपरेखा तैयार करते हैं, जिससे एजेंडा की निरंतरता सुनिश्चित रहती है। इसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं, वर्तमान में भारत G20 का अध्यक्ष है, पिछले वर्ष इंडोनेशिया G20 का अध्यक्ष था और अगले वर्ष ब्राज़ील G20 का अध्यक्ष होगा। अतः ये तीनों मिलकर ट्रोइका बनाते हैं।